नमस्कार दोस्तों, welcome to DOON LAW MENTOR। आपको पता है UP judiciary की 303 वैकेंसी आउट हो गई है और इस बार UP judiciary के सिलेबस के अंदर काफी चेंजेस हुए हैं। स्पेसिफिकली जीएस पेपर के अंदर चेंजेस हुए हैं और उसके साथ साथ हिंदी इंग्लिश का जो मेंस का पेपर है उसके अंदर भी चेंज हुए हैं। और जीएस पेपर चाहे आपका प्रिलिमिनरी हो या फिर मेंस का हो, उसके अंदर सब्जेक्ट्स चेंज हुए हैं। चलिए आज के इस वीडियो के अंदर हम अपडेटेड UP judiciary syllabus के बारे में बात करेंगे एज पर दी 2022 नोटिफिकेशन। मैं हूं आपका host Ashish, welcome to DOON LAW MENTOR, आपका अपना YouTube channel which is there for you to guide in the area of judicial services examination. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन है उसका syllabus as far as GS paper is concerned उसको मॉडिफाई किया गया है। इसी तरह मेंस के लिए भी आपके जीएस के एस्पेक्ट को मॉडिफाई किया गया है। देखिए, जो प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन का सिलेबस है वो क्या है इस बार। प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन के अंदर जीएस पेपर के अंदर आपका दो घंटे का पूरा पेपर होगा और टोटल 150 मार्क्स का ये पेपर होगा। और इसके अंदर सवाल कहां कहां से पूछे जा सकते हैं? History of India, Indian culture, geography of India, Indian polity. जहां तक इंडियन पॉलिटी की बात है, इसके लिए मैं आपको एक स्पेशल बुक बताता हूं जो आपकी बहुत हेल्प करेगी, प्रतियोगिता दर्पण की दर्पण स्पेशल पॉलिटी इशू। आप इसको देख लीजिएगा। जो इस स्पेशल पॉलिटी इशू के स्टार्टिंग के अंदर आपको पूरी पॉलिटी का क्रक्स मिलेगा 12 से 15 पेजों के अंदर। अगर आपने वो भी पढ़ लिया और पॉलिटी से रिलेटेड अगर 15 से 17 सवाल आते हैं तो आप मान के चलिए 8 से 10 सवालों को आप बहुत इजीली सॉल्व कर देंगे, ठीक है। और जो दूसरे टॉपिक्स हैं वो करंट नेशनल इश्यूज या फिर टॉपिक ऑफ सोशल रेलिवेंस से। लॉ स्टूडेंट के माइंड में सबसे बड़ा दुविधा ये रहती थी कि जब भी, भी वो UP judiciary का एग्जाम देते थे तो बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स पूछे जाते थे जिनका लॉ से कोई रेलिवेंस नहीं था। इस बार आयोग ने जीएस पेपर को मॉडिफाई करके उसके अंदर स्टैट्यूट्स डाल दिए हैं, लॉ डाल दिए हैं, तो आपके लिए एक तरह से सोने पर सुहागा हो गया है। कौन कौन से स्टैट्यूट हैं दोस्तों? Current national issues and topic of social, current national issues और टॉपिक ऑफ सोशल रेलिवेंस, इससे रिलेटेड कौन से statute? Rights of person with disabilities act, दिव्यांगों के राइट्स से रिलेटेड जो भी कानून है 2016 का, उसके प्रावधानों के बारे में आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं। Maintenance and welfare of parents and senior citizens, dowry prohibition act, protection of domestic violence act, sexual harassment of women at work place, pre conception and prenatal diagnostic act, medical termination of pregnancy act, indecent representation of women act और prevention of children from the sexual offences act. तो कौन कौन से स्टैट्यूट आपके जुड़ गए हैं इसमें? POCSO act, POCSO act, DV act और medical termination of pregnancy act, MTPA और prenatal, pre conception and prenatal diagnostic techniques, prohibition of sex selection act, rights of person with disabilities act, rights of persons with disabilities, दिव्यांगों से रिलेटेड जो कानून है, उनके राइट से रिलेटेड जो कानून है, उससे रिलेटेड प्रावधान भी पूछे जाएंगे। और protection of women from sexual harassment at the work place, इससे रिलेटेड भी सवाल पूछे जाएंगे। और India and the world, Indian economy, international affairs and institution, ये तो जो पिछले टाइम पे जो सिलेबस था ये पार्ट तो उसी के अंदर है, मगर जो इस बार जो मॉडिफाई किया गया है मेजरली आपके ये स्टैट्यूट्स जोड़े गए हैं। These have been added this time in the GS paper, paper 1, चाहे वो प्री के लिए हो, मेंस के लिए हो, मेंस में भी आपके इनसे रिलेटेड सवाल आएंगे जीएस पेपर के अंदर। ठीक है। Development in the field of science and technology, communication, space, nature. Standard of question in this paper will be such that a well educated person of graduate level will be able to answer them. अगर कोई ग्रेजुएट लेवल तक पढ़ा हुआ है तो उसके लिए ये सवाल का जवाब देना आसान होगा। ये इस पेपर की एक्सपेक्टेशन है जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी से या इंडिया ज्योग्राफी, इंडियन पॉलिटी से रिलेटेड जो भी सवाल है या फिर इन जो लॉ से रिलेटेड सवाल है। ठीक है दोस्तों, तो ये प्री का सिलेबस है। The general knowledge will consist of both static and current GK. तो ये नहीं कि सिर्फ आपसे करंट अफेयर्स पर सवाल पूछा जाएगा, स्टैटिक जीके से भी आप पे सवाल पूछा जाएगा, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। वीडियो अगर अच्छा लग रहा है, अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया है अपने DOON LAW MENTOR YouTube channel को फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए बढ़ते हैं आगे। जहां तक लॉ पेपर की बात है, प्रीलिम्स में वो 300 मार्क्स का होगा और इसके अंदर जो सब्जेक्ट्स हैं वो कौन-कौन से होंगे? Jurisprudence, international organisations, current international affairs, Indian constitution, transfer of property act, Indian evidence act, IPC, civil procedure code, criminal procedure code and law of contract.
जो पेपर टू है उसका सब्जेक्ट का सिलेबस ये है, jurisprudence, international organisation, current international affairs, Indian constitution, transfer of property act, Indian evidence act, civil procedure, criminal procedure code and law of contract. All these subject will form part of your prelims law paper. और प्रीलिम्स लॉ पेपर के मार्क्स कितने हैं? 300। प्रीलिम्स जीएस के मार्क्स कितने हैं? 150। इवन दो जीएस पेपर का वेटेज हाफ है फ्रॉम लॉ पेपर, क्योंकि आप जुडिशरी का एग्जाम दे रहे हैं, मगर आप ध्यान से देखिए आपके जीएस के पेपर के अंदर भी स्टेट्यूट्स जुड़ गए हैं, तो ऑब्वियसली आपका लॉ पोर्शन ज्यादा हो गया है। ये सोने पर सुहागा है। ठीक है, तैयारी अपनी बहुत बेहतरीन रखिएगा। अब जो आपका मेंस का पेपर है उसके बारे में बात करेंगे। मेंस के अंदर आपके टोटल छह पेपर होंगे। जो पहला पेपर होगा वो जनरल नॉलेज का होगा, थ्री आवर्स का होगा और 200 मार्क्स का होगा। ये सब्जेक्टिव पेपर है, आप ध्यान रखना। इसके अंदर जो सिलेबस है वही एग्जैक्टली सेम है जो आपका प्रीलिम्स के अंदर था, चाहे वो ये रिसेंटली एडेड लॉज हो, अभी इसी के बारे में हमने बात की थी, रिसेंटली एडेड पार्ट, इसी के बारे में हमने अभी बात की थी, और बाकी का सिलेबस तो जो पहले से रहा है वही है, चाहे वो हिस्ट्री हो, इंडियन पॉलिटी हो, करंट नेशनल इश्यूज हो, वर्ल्ड हो, इंडियन इकोनॉमी हो, इंटरनेशनल अफेयर्स हो, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हो, वो सारा साइंस एंड डेवलपमेंट हो, साइंस एंड टेक्नोलॉजी हो, वो पुराने वाला सिलेबस ही है। और ये जो नए लॉज ऐड हुए हैं ये भी मेंस के पेपर में आपसे स्पेसिफिकली पूछे जाएंगे दोस्तों। जो पुरानी नोटिफिकेशन थी, जो अब से पहली वैकेंसीज आती थी, उसमें हिंदी और इंग्लिश का पेपर एक होता था लैंग्वेज पेपर के नाम से, मगर इस बार की नोटिफिकेशन में ये चेंज कर दिया गया है, लैंग्वेज पेपर को बिल्कुल अलग अलग कर दिया गया है, हिंदी को अलग कर दिया है और इंग्लिश को अलग कर दिया है। जो दूसरा पेपर होगा वो आपका इंग्लिश लैंग्वेज का होगा और हंड्रेड मार्क्स का होगा, और इसके अंदर जो एसे होगा वो फिफ्टी मार्क का होगा, प्रीसी राइटिंग थर्टी मार्क्स की होगी और translation passage from Hindi to English twenty marks का होगा। Translation is very important. अब देखिए ये आपका लैंग्वेज पेपर है इंग्लिश का, ये हंड्रेड मार्क्स का है दोस्तों, और जो पेपर नंबर थर्ड है वो आपका हिंदी लैंग्वेज से है, इसमें ऐसे आपका फिफ्टी मार्क्स का, प्रीसी राइटिंग थर्टी मार्क्स की, translation of passage from English to Hindi, English से आपको हिंदी में करना है और वो बीस मार्क्स का होगा। तो लैंग्वेज आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया रहेगा इस एग्जाम को क्लियर करने के लिए। आपको हिंदी का भी ध्यान रखना है और इंग्लिश का भी ध्यान रखना है। ट्रांसलेशन आपकी एक पेपर में इंग्लिश से हिंदी आएगी और एक में इंग्लिश से हिंदी आपको ट्रांसलेट करना है। प्री प्रीसी राइटिंग करना है, जिसको हम गद्यांश पद्यांश बोलते हैं।
ठीक है, और एसे लिखना है आपका। जो एसे के टॉपिक होंगे वो जनरली ऐसे ही होते हैं, सोशियो लीगल टॉपिक्स आपके एसे के टॉपिक होते हैं, सोशियो लीगल टॉपिक्स। दोस्तों पेपर नंबर 4 आपका सब्सटेंटिव लॉ है, टाइम 3 आवर्स है और 200 मार्क्स का है। और लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स, पार्टनरशिप से सवाल पूछे जाएंगे, law concerning easement and torts, law relating to transfer of property, principle of equity specifically applicable thereto, और principle of equity with special reference to law of trust और स्पेसिफिक रिलीफ। एसआरए एक्ट भी आएगा, स्पेसिफिक रिलीफ मतलब एसआरए, स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट। और लॉ ऑफ ट्रस्ट से भी सवाल पूछे जाएंगे, Hindu law and Mohammedan law भी पूछा जाएगा, और कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ। अब देखिए कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ जहां तक की बात है, पूरे 200 नंबर के पेपर में सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ से 50 नंबर के अकेले सवाल पूछे जाएंगे। बाकी के ये जितने लॉज हैं, चाहे लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट हो, partnership, Hindu, Muslim, law of equity, transfer of property, यहां से 150 मार्क्स के सवाल आएंगे और आपके कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ से 50 मार्क्स के सवाल आएंगे। तो ये आपका बाइफर्केशन हो गया सब्सटैंटिव लॉ का पेपर नंबर 4 का। अब हम बात करेंगे पेपर नंबर 5 की। दोस्तों जो आपका पेपर नंबर 5 है वो है law 2, procedure and evidence. Procedure and evidence समझ जाइए कि इसके अंदर प्रोसीजर से सवाल पूछे जाएंगे, चाहे वो आपका क्रिमिनल प्रोसीजर हो या फिर आपका सिविल प्रोसीजर हो, और उसके साथ साथ आपसे लॉ ऑफ एविडेंस से रिलेटेड भी सवाल पूछे जाएंगे। देखिए एक बार इसको देखते हैं, 3 घंटे का होगा, 200 मार्क्स का होगा। लॉ ऑफ एविडेंस से सवाल पूछे जाएंगे, code of criminal procedure CrPC से सवाल आएंगे, सीपीसी से आएंगे, और प्रिंसिपल ऑफ प्लीडिंग्स भी इसी का पार्ट है। CrPC, CPC, evidence and pleadings के प्रिंसिपल, ठीक है। Question will relate mainly to practical matters, means situation based question होंगे, situation based, application based questions हो सकते हैं, such as framing of charges, issues, the method of dealing with evidence of witnesses, writing of judgment and the conduct of cases generally, but will not restricted to them. एक हिंट दे दिया आपको, फ्रेमिंग ऑफ चार्ज से रिलेटेड आपकी प्लीडिंग हो सकती है या जजमेंट। अब बता दिया कि एक तरह से आपको हिंट दे दिया इस पार्ट के अंदर आपके सवाल कहां से हो सकते हैं। फ्रेमिंग ऑफ चार्ज से रिलेट कर सकता है, एविडेंस ऑफ विटनेसेस से रिलेट कर सकता है, इश्यूज Writing of judgment, judgment writing भी इसी का पार्ट है। ये सारी चीजें आपके paper number 5 law 2 procedure and evidence के अंदर पूछी जाएगी। जो अगला है पेपर 6 लॉ 3, इसके अंदर पीनल, मतलब जो आपका पीनल लॉ है उससे अकेले 50 नंबर के सवाल पूछे जाएंगे और रिवेन्यू एंड लोकल लॉ से 150 मार्क्स के सवाल पूछे जाएंगे। इसका भी टाइम 3 आवर्स है। जो पेपर नंबर 6 है वो है आपका local and revenue laws plus penal laws. Penal laws से अकेले 50 नंबर के सवाल पूछे जाएंगे और लोकल एंड रिवेन्यू लॉ से 150 मार्क्स के सवाल पूछे जाएंगे, 150 मार्क्स के सवाल पूछे जाएंगे। इसके सब्जेक्ट्स कौन कौन से हैं? Indian penal code, Indian penal code से अकेले आपके 50 नंबर के सवाल पूछे जाएंगे, आपको ध्यान रखना है, 50 मार्क्स अलोन। और ये जो बाकी के स्टैट्यूट हैं, local law and revenue law, यहां से 150 मार्क्स के सवाल पूछे जाएंगे। इसके अंदर आपके कोड कौन कौन से हैं? Urban revenue code, Uttar Pradesh urban building regulation, rent eviction act, tenancy act, Uttar Pradesh municipality act, Panchayati Raj act, consolidation of holdings act, urban Uttar Pradesh urban planning and development act 1973 का। इन सारी एक्ट के जो सवाल होंगे जो लोकल लॉज और रिवेन्यू लॉ से हैं वो 150 मार्क्स के होंगे और आपके पीनल लॉ से 150 पीनल लॉ से 50 नंबर के सवाल होंगे। तो दोस्तों ये आपको ध्यान रखना है। इस तरीके से आपके टोटल 6 पेपर हैं मेंस एग्जाम में और उसका ये सिलेबस है। इसके बाद जो आपका है अगला वो है इंटरव्यू। इंटरव्यू आपका 100 मार्क्स का होता है। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा UP judiciary syllabus वाला वीडियो कंप्लीट होता है। वीडियो आपको कैसा लगा एक बार जरूर बताइएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और इसी तरह की जुडिशरी से रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप हमारे एंड्रॉइड ऐप DOON LAW MENTOR को डाउनलोड कर लीजिए, इंस्टॉल कर लीजिए और वहां से इस सिलेबस की अपडेटेड सिलेबस की फाइल को आप डाउनलोड भी कर ले सकते हैं। और सिर्फ आपको UP judiciary का नहीं, बाकी जितनी भी जुडिशरी हैं उनको उनका पूरा सिलेबस आपको ऐसे ही सिंप्लीफाइड फॉर्म में मिल जाएगा। और इसके साथ साथ आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स भी, चाहे वो प्री के हो या मेंस के हो, आपको वो भी उसी एंड्रॉइड ऐप पर फ्री मिल जाएंगे। इसके साथ साथ हमारी सीआरपीसी की मॉक टेस्ट सीरीज भी उस ऐप पर बिल्कुल फ्री है, एंड्रॉइड ऐप पर बिल्कुल फ्री है, DOON LAW MENTOR ऐप पर। चलिए मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद, थैंक यू।